जय माता दी गाइस, कैसे हैं आप लोग? आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो शाम के साढ़े सात बज रहे हैं और यहाँ पर देखिए तीनों चारों भाई कैसे लगे हुए हैं और हमारे भतीजे आए हुए हैं, देहरादून में पढ़ाई करते हैं, चंद्रहास द्विवेदी। तो तीनों भाइयों ने इनसे पार्टी लिया है, बोले भैया जैसे ही आएँगे वैसे पिज़्ज़ा की पार्टी होना चाहिए। तो ये आए हुए हैं फ़्लाइट से, तो तीनों लोग पूछ रहे हैं कि भैया आप कैसे फ़्लाइट में कैसा लगा? तो हम कह रहे हैं कि आप लोग भी ऐसे ही पढ़ाई करो और ऐसे ही फ़्लाइट में आना जाना सीखो। तो होता है गाइस, बच्चों की बहुत खुशी होती। और यहाँ पर एक रात ये रुके हैं और सुबह सुबह निकल लिए हैं अतर्रा के लिए। और यहाँ से एसी बस जाती है बांदा होते हुए अतर्रा के लिए, तो वहीं देखिए जा रहे हैं और हम जा रहे हैं मॉर्निंग वॉक करने, तो ये निकल रहे हैं और ओला ही बुक कर लिए थे यहाँ से और बहुत ही होशियार हो गए हैं। कृष्णा से थोड़ी ही बड़े। यहाँ पे कृष्णा की आज है छुट्टी, तो ये आराम से बैठ के कर रहे हैं नाश्ता। और चलिए चल रहे हैं किचन में, तो सबके लिए बना देते हैं पोहा। टाइम भी दस बज रहे हैं, देख रहे हैं, और काफ़ी आज हम लेट हैं। तो पोहा बनाने के बाद इधर हम खाना भी, खाना की तैयारी भी पूरी कर लिए हैं। चावल हमारा पक करके तैयार हो गए हैं। आप लोगों से बताएँ, हम हमेशा भगोने में ही चावल पकाते हैं और दाल भी पक करके तैयार हो गई अरहर की, और अभी फ्राई नहीं किए हैं, तो पूरा खाना बन करके तैयार हो गया है। लेकिन बच्चे खाने वाले कहाँ हैं और अभी चल रहे हैं कपड़े डाल करके आते हैं। और यहाँ दोनों बच्चे आ गए थे, तो ये कह रहे हैं हम दाल चावल रोटी कुछ भी नहीं खाएंगे और इनके लिए आलू बॉयल करके रखे थे, तो अपने लिए बना रहे हैं, देख सकते हैं ब्रेड। और हमको कुछ भी नहीं पता है कि किचन में क्या कर रहे हैं, क्योंकि आज बहुत ही काम है और हम लगे हुए थे रूम में काम में, किस काम में लगे हैं तो चलिए आगे आप लोगों को खुद ही पता चल जाएगा। और इस समय तो साफ़ सफाई है और किचन में अब क्या कैसे बनाएं, क्योंकि आप लोग तो जानते हैं गाइस कि दीपावली में कितनी घर की साफ़ सफाई, दौड़ भाग और पूरे किचन में अभी देखिए कैसे सामान हमारा फैला हुआ है। और यहाँ रूम में देखिए हम क्या कर रहे हैं, पूरे बेड में जितनी जो मतलब जो कपड़े हमको देना है कन्याओं के लिए है और गांव में अपने, तो सब एक एक कपड़े आज निकाल करके पूरे बेड में। और यहाँ पर नंदरानी है तो इनके साथ हम पैकिंग करवा देते हैं। और वैसे भी आज शाम तक ही हमारे मतलब नंदोई जी को आ जाना है और देखिए हो सकता है इनकी कल तैयारी बन जाए, तो इसीलिए हम आज ही लगे हुए हैं कि जो जैसे हो जाए, क्योंकि फिर हम अकेले पड़ जाएंगे। और आप लोगों से <laughs> बताएं कि काफ़ी समय तो जैसे भी वीडियो शूट करते हैं वैसे शूट करते हैं। आप लोग देखते ही हैं कि काफ़ी भाग दौड़ हो जाती है। तो यहाँ पर किचन में देखिए क्या क्या सामान पूरा मैसी मैसी है तो आप लोग गौर करिएगा। और यहाँ पर सासू माँ भी जा रही हैं मार्केट तो हमसे कह रहे हैं कि और कुछ लाना तो नहीं है, क्या लाना है? तो हम कह रहे हैं कुछ भी नहीं लाना, चलिए आगे मिलते हैं।
ना सुबह से इतने काम हो गए थे कि भाग दौड़ वाले तो अभी भी जस्ट साड़ी हमने डाल लिया, सुबह से हम साड़ी नहीं डाले थे और पूरी पैकिंग करते करते ना तो अब डेढ़ बज रहे हैं और सबको खाना भी खिला दिए हैं। और इस समय बताया ना, मीना भी गई हुई है मायके, वो एक हफ़्ते बाद आएँगी। देखते हैं, हो सकता है दीपावली तक आ जाएँ। अब चल रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं तो सासू माँ जा रही हैं बच्चों को कपड़े खरीदवाने, क्योंकि होली और दीपावली में बच्चों को कपड़े खुद ही वो लेने जाती हैं अपने पसंद के। तो चलिए हम भी चल रहे हैं और बच्चे आवाज़ लगा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं मार्केट। अब देखिए कहाँ लेकर के जाते हैं, अभी कुछ पूरी तरह पता नहीं। तो चलिए आगे मिलते हैं आप लोगों से।
तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं कि ये सरदार की शॉप है, ये विशाल के पास ही है और ये देखिए सामने विशाल दिख रहा है, क्योंकि सासू माँ अक्सर यहीं से कपड़े लेती हैं और कहती हैं विशाल के और इंडिया मॉल के हमको समझ में नहीं आते हैं, लोकल रहते हैं और यहाँ के ओरिजिनल रहते हैं। तो बच्चे सब लगे हुए, वैसे भी सभी मतलब तीनों को यहाँ पसंद आने वाला नहीं है, कहीं ना कहीं अभी फिर से दौड़ भाग कराएँगे। और ये देखिए इन लोगों को क्या लेना था, कह रहे हमको हुडी लेना है। तो एक दो को पसंद आई है, लेकिन अब चल रहे हैं हम लोग तेलीबाग। अब देखिए तेलीबाग में हम लोगों को कहाँ लेकर के जा रहे हैं तो चलिए आगे मिल रहे हैं। और ये देख सकते हैं गन्ना संस्थान है तो यहाँ का ग्रीन ग्रीन थोड़ा सा हमने सूट कर लिया है। चलिए आगे मिलते हैं आप लोगों से। तो गाइज़ अब आप लोग देख सकते हैं बी मार्ट आ गए हैं और सासू माँ भी आज काफ़ी परेशान हो गई हैं और हम भी चुपचाप खड़े हुए हैं। अब देखते हैं बच्चों को कपड़े पसंद आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। दोनों को तो आ गए हैं, लेकिन अब कृष्णा को नहीं आ रहे हैं। और यहाँ पर मनु देखिए अपने खाने पीने का भी सामान खोज करने लगे। तो चलिए अब चल रहे हैं घर। और आजकल ना वीडियो बहुत ही लेट लपेट हो रही गाइस तो इस चीज़ के लिए हम माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से। और मनु को देखिए मिल गए हैं मोमोज और हमसे कह रहे हैं कि मामा जैसे नहीं है, मामा के यहाँ पीलीभीत में बहुत ही अच्छे मिलते हैं। और आने के आने के बाद हम बना रहे हैं चाय, क्योंकि हमारे नंदोई जी आ गए हैं घर में और हम लोग मार्केट में ही थे और वो आ गए हैं। तो चलिए सब बना देते हैं चाय। और वैसे भी अभी बहुत ही काम है, जितने कपड़े छत में पड़े हुए हैं अभी उनको भी सबको लाना है। और आज हम सोच रहे हैं कि मंदिर भी जाना है, लेकिन अब देख रहे हैं कि जा पाते हैं कि नहीं पाते। और यहाँ पर इनके फूफा जी मीठा लेकर के आए थे तो आप लोगों को भी खिला रहे हैं। तो चलिए सबको दे देते हैं चाय और इसके बाद आप लोगों से मिलते हैं। और ये देखिए सब कपड़े अपनी अपनी तरफ़ खींचातानी कर रहे हैं। कोई कह रहा हम देखो बिल्कुल हीरो लग रहे हैं, कोई कह रहा हम देखो। तो सब पापा जी को और फूफा जी को पहन पहन के दिखा।
और आ गए हम लोग नीचे से ऊपर और देखिए सासू माँ भी बहुत परेशान हो गई हैं, थक गई हैं, कैसे जीने से। आराम से जाइए ना।
गए थे हम लोग मात्र एक घंटे के लिए, लेकिन जहाँ बच्चों को लेकर जाओ ना तो दो तीन घंटे लग गए। बंगला बाज़ार, कभी विशाल, कभी तेलीबाग करते करते बहुत टाइम हो गया। और सोच रहे थे कि आज शुक्रवार का दिन है, मंदिर जाएँगे भजन कीर्तन में, लेकिन आज मुश्किल है जाना, देखते हैं क्योंकि टाइम तो चार बज गए हैं और अभी वीडियो भी एडिट करना है, देख रहे हैं सबको। और अभी भी किचन में ना हमारे पूरे बर्तन वैसे के वैसे पड़े हुए हैं। दोपहर में सबको खाना खिलाने के बाद बर्तन भी नहीं धुल पाए थे। और वैसे भी कभी ऐसा नहीं होता है कि बर्तन ऐसे पड़े रहे, हम चले गए, हम जा नहीं रहे थे, लेकिन बच्चों ने कहा माँ चलो चलो, तभी गए हैं। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी।
गाइस जैसे ही मंदिर आए हमारी बहनों के कमेंट आ रहे थे कि दीदी भजन सुनाइए, लेकिन आज बहुत ही कोशिश की है कि आप लोगों को भजन सुनाएँगे, लेकिन मंदिर आने के बाद पता चला कि यहाँ आरती हो गई है और आजकल ना इतनी जल्दी शाम हो जाती, साढ़े पाँच तुरंत बज जाते हैं। तो चलिए कर लेते हैं बातें।
आप लोगों ने देख लिया कि आज हम कितना लेट हो गए हैं, भजन कीर्तन सब हो गए थे और यहाँ पर हमारी दीदी जी सबको दे रही प्रसाद और हम इसके बाद हम गा रहे हैं। आंटी जी थोड़ा हमारा साथ दे दीजिए। सज धज के बैठी माँ, ये तो मंद मंद मुस्काए, सज धज के बैठी माँ, ये तो मंद मंद मुस्काए, कोई मैया को टीका ले आओ, कोई मैया चल रहे हैं, प्रसाद हमको भी मिल गया है और दीदी कह रही है कि अब टाइम ज़्यादा हो रहा है, सभी भक्त यहाँ से जा रहे हैं और साढ़े छः बज रहे हैं। साढ़े छः बजे भी कितना अंधेरा हो जाता है। तो चलिए अब सब लोग कह रहे हैं कि अब आइंदा से लेट मत होना और सब हमारे साथ मजाक भी कह रही हैं, कह रहे नंदोई जी के साथ बैठ करके हँसी मजाक कर रही थी, इसीलिए चलिए चल रहे हैं दीदी बस। तो सब हम लोग चल रहे हैं घर। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से घर में, लग जाते हैं खाना पीना बनाने में।
तो आप लोग देख सकते हैं मंदिर से जैसे ही आए हैं ना तो यहाँ पर बच्चे कैसे मस्ती में लगे हुए हैं और हमसे कह रहे हैं कि माँ सेव पूड़ी तैयार कर दीजिए। तो चलिए इनको लगा देते हैं सबको सेव पूड़ी। और नंदोई जी को भी सेव पूड़ी बहुत ही पसंद है। वैसे सेव पूड़ी है ही ऐसी चीज़, बड़े हो या छोटे हो सभी को पसंद आती है। तो गाइज़ यहाँ पर सेव पूड़ी लग गई हैं, तो आप लोग भी आ जाइए। और इसके बाद आ गए हैं किचन में, तो किचन में तैयारी कर लेते हैं क्योंकि शाम को हमको बनाना है पनीर और टाइम वही साढ़े सात बज रहे हैं। तो आप लोगों से बताएं ना, बच्चों को सबको पनीर बहुत पसंद है, लेकिन हमको बिल्कुल पसंद नहीं। पनीर हो या छोला हो, हमको तो बस लौकी है, कद्दू है, पालक है। और आजकल अब ठंडी आ रही है ना, तो इस समय हरी सब्जियां तो बहुत ही पसंद हैं, लेकिन क्या कर सकते हैं, इन सब के खुशी के लिए हमको बनाना ही पड़ता है। तो चलिए तैयारी कर लेते हैं और इसके बाद लग जाते हैं। तो ये देख सकते हैं ये कितना मतलब धुआं निकल रहा है। और इस समय ना लाइट थोड़ा कम रहती है किचन में, क्योंकि बाहर भी ना काफ़ी कीड़े आते हैं। ये कुछ टाइम ही ऐसा होता है ना कि इस समय ना बाहर जब लाइट जलती है ना तो काफ़ी कीड़े आते हैं तो इसलिए कम ही लाइट हम किचन में चालू रख, रखते हैं। और यहाँ पर चावल भी हमने मटर डाल करके फ्राई कर लिया है और बस आटा गूंद करके रख लिए हैं और रोटियाँ ही बनाएँगे। तो ये देखिए हमारी पनीर, इसमें थोड़ा मेवा डाल करके ही बनाएँगे, काजू और मखाना। और बहुत ही अच्छी बनती अगर आप चाहें तो इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। तो वैसे पनीर तो सभी बना लेते हैं और बहुत ही इजी है बनाना। तो चलिए सासू माँ के लिए बिना प्याज वाली अलग से बनाए हैं और ये प्याज वाली है बनाए हुए हैं और बाहर देखिए बच्चे अभी खेल रहे हैं। तो वीडियो को यहीं पे एंड करना चाहते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी गाइस।